अमरता एक कल्पना भर नहीं है। हिन्दू पुराणों के अनुसार आज भी पृथ्वी पर अष्ट सिद्धियों को जानने वाले कुछ लोग हजारों वर्षों से जीवित हैं। पवनपुत्र हनुमान के बारे में कहा गया है कि हनुमान जी चिरंजीवी हैं और वह हर युग में किसी न किसी रूप में धरती पर विद्यमान रहकर समस्त जगत का कल्याण करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ज्योत्सना और आप देख रहे हैं हमारा धार्मिक चैनल Bhakti Sarovar. हनुमान जी धर्म की रक्षा के लिए Kaliyug में भी सशरीर विराजमान हैं और यदि कोई मनुष्य पूर्ण श्रद्धा और विश्वास से हनुमान जी को याद करता है तो संकट मोचन हनुमान जी उसके सभी कष्टों का निवारण करते हैं। हनुमान जी के जीवित होने के प्रमाण समय समय पर मिलते रहते हैं, जो यह प्रमाणित करते हैं कि हनुमान जी आज भी जीवित हैं। तो आइए विस्तार से जानते हैं क्या है हनुमान जी के अजर अमर होने के दस पक्के सबूत जो साबित करते हैं कि आज भी जीवित हैं पवनपुत्र हनुमान। एक शोध के अनुसार आज से करीब 9 लाख वर्ष पूर्व एक विलक्षण वानर प्रजाति भारतवर्ष में विद्यमान थी, जो मुख और पूंछ से बंदर समान नजर आती थी। बताया जाता है कि इस प्रजाति की बुद्धिमत्ता और शक्ति मानवों से कहीं ज्यादा थी और इस जाति को बंदरों की श्रेणी में नहीं रखा जाता था। वानर का अर्थ होता था वन में रहने वाला नर और इस जाति का नाम कपि था। भगवान राम ने इसी जाति के लोगों को इकट्ठा करके एक सेना बनाई थी जिसे वानर सेना कहा जाता था और जिसके सेनापति सुग्रीव थे। भारत के दंडकारण्य क्षेत्र में वानरों और असुरों का राज था। हालांकि दक्षिण में मलय पर्वत और ऋष्यमूक पर्वत के आसपास भी वानरों का राज था। इसके अलावा Java, Sumatra, Indonesia, Malaysia, Mali, Thailand जैसे द्वीपों के कुछ हिस्सों पर भी इस वानर जाति का राज था। जीव विज्ञान शास्त्रों के अनुसार कपि मानवनुमा एक ऐसी मुख्य जाति है जिसके अंतर्गत छोटे आकार के गिबन, सियामंग आदि आते हैं और बड़े आकार में चिंपांजी, गोरिल्ला और ओरंगटाउन आदि वानर आते हैं। इस कपि को साइंस में होमिनोइडिया कहा जाता है। यह विलक्षण वानर जाति भारत में आज से लगभग 12 से पंद्रह हजार वर्ष पूर्व लुप्त होने लगी थी और अंततः पूरी तरह से लुप्त हो गई। यह जाति भारत में तो दुर्भाग्यवश विनष्ट हो गई, परंतु बाली द्वीप में अब भी पुच्छधारी जंगली मनुष्य का अस्तित्व विद्यमान है, जिनकी पूंछ प्राय छह इंच के लगभग शेष रह गई है। हनुमान जी का जन्म भी इसी कपि नामक वानर जाति में हुआ था और भारतवर्ष में कपि जाति के वह अंतिम वानर हैं जो Mata Sita के वरदान से अजर अमर हैं। वाल्मीकि जी ने रामायण में इस बात का वर्णन हनुमान जी को लोमश और पुच्छधारी कहकर किया है।
श्री हनुमान चालीसा में गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है कि चारों जुग प्रताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा। इस चौपाई में साफ संकेत है कि हनुमान जी ऐसे देवता हैं जो हर युग में किसी न किसी रूप, शक्ति और गुणों के साथ जगत के लिए संकट मोचक बनकर मौजूद रहेंगे। हनुमान जी के हर युग में मौजूद रहने के सबूत श्री राम जी के काल, त्रेता युग के बाद द्वापर युग में श्री कृष्ण के काल में भी मिलते हैं। एक कथा के अनुसार एक बार श्री कृष्ण के कहने पर हनुमान जी भीम की परीक्षा लेते हैं और उन्हें अपनी पूंछ हटाकर चले जाने के लिए कहते हैं। पूंछ को हटा पाने में भीम असमर्थ रहते हैं, तब हनुमान जी उन्हें अपने दर्शन देते हैं। इस प्रकार हनुमान जी के माध्यम से श्री कृष्ण अपनी पत्नी सत्यभामा, सुदर्शन चक्र और गरुड़ की शक्ति के अभिमान का मान मर्दन करते हैं। द्वापर युग की ही एक अन्य कथा के अनुसार श्री हनुमान जी महाभारत के युद्ध में अर्जुन के रथ के ऊपर ध्वजा पर विराजमान हैं। यह कथाएं इस बात की पुष्टि करती हैं कि हनुमान जी द्वापर युग में भी सशरीर मौजूद थे। श्रीमद् भागवत के अनुसार Kaliyug में हनुमान जी गंधमादन पर्वत पर निवास करते हैं। वर्णन के अनुसार Kaliyug में जहाँ जहाँ भगवान श्री राम की कथा कीर्तन इत्यादि होते हैं, वहाँ हनुमान जी गुप्त रूप से विराजमान रहते हैं। यदि मनुष्य पूर्ण श्रद्धा और विश्वास से इनका आश्रय ग्रहण कर ले तो फिर तुलसीदास जी की भांति उसे भी हनुमान और राम दर्शन होने में देर नहीं लगती। सोलहवीं सदी में तुलसीदास जी को भी हनुमत कृपा से राम जी के दर्शन प्राप्त हुए थे। इसी प्रकार तेरहवीं सदी के संत माधवाचार्य को हनुमान जी के दर्शन हुए थे। इसके अलावा राघवेंद्र स्वामी, स्वामी रामदास, तुलसीदास सभी को बजरंग बली दर्शन दे चुके हैं। इस प्रकार से यह सिद्ध होता है कि हनुमान जी चारों युगों में विराजमान हैं। श्रीलंका में ऋषिमुख पर्वत के पास स्थित एक आदिवासी कबीला है जिसका नाम मातंग कबीला है। यह कबीला जंगल में उसी स्थान के पास स्थित है जहां कभी अशोक वाटिका हुआ करती थी। इस स्थान को अब सीता एलिया के नाम से जाना जाता है। हनुमान जी आज भी इस कबीले के लोगों को साक्षात दर्शन देते हैं। यह रहस्यमयी कबीला आधुनिक समाज से बिल्कुल कटा हुआ है और इसका थोड़ा बहुत संबंध पास ही स्थित एक अन्य कबीले वैदेह से है। वैदेह कबीले के लोग रावण के भाई विभीषण के ही वंशज माने जाते हैं, जिसकी पुष्टि एक रिसर्च में भी हुई है। कुछ अन्वेषकों ने मातंग कबीले के बारे में पता लगाने की बहुत कोशिश की, लेकिन इनके वंश का कुछ पता नहीं चला। बताया जाता है कि यह साधारण लोग नहीं बल्कि हनुमान जी के अनन्य भक्त हैं और हनुमान जी स्वयं कुछ विशेष अवसरों पर प्रकट होकर इन्हें साक्षात दर्शन देते हैं। अन्वेषकों द्वारा कबीले से प्राप्त हुई जानकारियों के अनुसार श्री हनुमान जी साल 2015 में ही इन मातंगों से मिलने आए थे। इसके बाद वे 41 साल बाद यानी 2055 में फिर से यहाँ आएंगे। रामायण में बताया गया है कि जब लक्ष्मण जी मूर्छित पड़े हुए थे और उनके प्राणों की रक्षा के लिए जिन जड़ी बूटियों की आवश्यकता थी वे हिमालय में द्रोणागिरी पर्वत पर ही मिलती थी। तब हनुमान जी हिमालय गए थे और वहां से पूरा पहाड़ ही उठाकर लाए थे। ऐसा माना जाता है कि श्रीलंका के सुदूर इलाके में मौजूद श्रीपद नाम की जगह पर स्थित पहाड़ ही वह पहाड़ है जो द्रोणागिरी का एक टुकड़ा था और जिसे उठाकर हनुमान जी ले गए थे। इस जगह को आज एडम्स पीक के नाम से जाना जाता है। इस पहाड़ पर शिव जी का एक मंदिर है जिसका नाम शिवानुली पदम यानी शिव का प्रकाश है। यह पर्वत लगभग 2200 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। श्रीलंका के दक्षिण समुद्री किनारे पर कई ऐसी जगह हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि वहां हनुमान जी के लाए पहाड़ के टुकड़े गिरे थे। इनमें रुमासला हिल सबसे अहम है। खास बात ये कि जहां-जहां ये टुकड़े गिरे वहां-वहां की जलवायु और मिट्टी बदल गई। इस जगह मिलने वाले सभी पेड़ पौधे और जड़ी बूटियां श्रीलंका के बाकी इलाकों में मिलने वाले पेड़ पौधों और जड़ी बूटियों से काफी अलग है। इस जगह की भी मिट्टी और पेड़ पौधे अपने आसपास के इलाके से बिल्कुल अलग हैं। पूरे श्रीलंका में जगह-जगह श्री हनुमान जी और रामायण की निशानियों को देखा जा सकता है, जो आज भी हनुमान जी की उपस्थिति का संकेत देते हैं। देवभूमि हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में स्थित जाखू मंदिर आज देश ही नहीं दुनिया में अपनी खूबसूरती के कारण प्रसिद्ध है। करीब 2455 फीट की ऊंचाई वाली जाखू की पहाड़ी पर हनुमान जी की 108 फीट लंबी प्रतिमा स्थापित की गई है। एक पौराणिक मान्यता के अनुसार राम रावण युद्ध के दौरान लक्ष्मण जी के मूर्छित हो जाने पर संजीवनी बूटी लेने के लिए हिमालय की ओर आकाश मार्ग से जाते हुए हनुमान जी की नजर यहाँ तपस्या कर रहे यक्ष ऋषि पर पड़ी। यक्ष ऋषि के नाम पर ही यक्ष से याक, याक से याकू, याकू से जाखू तक इस जगह का नाम बदलता गया। हनुमान जी यक्ष ऋषि से संजीवनी बूटी का परिचय प्राप्त करने के लिए जाखू पर्वत के जिस स्थान पर उतरे वहां आज भी उनके पद चिन्हों को देखा जा सकता है। यहाँ आज भी हनुमान जी के पद चिन्हों को संगमरमर से बनवाकर रखा गया है। यह स्थान भी हनुमान जी के अजर अमर होने का एक पक्का सबूत है। नैनीताल अल्मोड़ा रोड पर 1400 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है कैंची धाम मंदिर। हाल के कुछ महीनों में इस मंदिर में लोगों की भीड़ बढ़ गई है। इसका मुख्य कारण फेसबुक के संस्थापक मार्क जकरबर्ग की इस मंदिर के प्रति गहरी आस्था है। एक इंटरव्यू में जब मार्क ने यह बताया कि वह अपने शुरुआती परेशानी के दिनों में भारत में स्थित इस मंदिर में आए और उसके बाद उन्हें काफ़ी सफलता मिली और इस मंदिर के बारे में उन्हें एप्पल कंपनी के संस्थापक स्टीव जॉब्स ने बताया था।
तब से इस मंदिर के बारे में पूरी दुनिया में चर्चाएं होने लगी और देश विदेश से लोग इस मंदिर के दर्शन करने आने लगे। यह नीम करौली बाबा का मंदिर है, जो साक्षात Kaliyug में हनुमान जी के ही अवतार थे। बाबा के भक्तों का मानना है कि बाबा उनकी रक्षा करते हैं और आज भी साक्षात दर्शन देकर मनोकामनाएं पूरी करते हैं। यहाँ सच्चे दिल से आने वाला भक्त कभी खाली नहीं लौटता। यहाँ बाबा की मूर्ति देखकर ऐसा लगता है जैसे वह भक्तों से साक्षात बातें कर रहे हों। वर्तमान युग में भला इससे बढ़कर हनुमान जी के अजर अमर होने का सबूत क्या हो सकता है। जिस सूर्य की आँच के कारण उसके पास पहुंचना ही असंभव लगता हो और उसे छूने का स्वप्न तो मनुष्य देख भी नहीं सकता, उसी सूर्य को हनुमान जी ने आज से करीब डेढ़ करोड़ साल पहले फल समझकर खा लिया था। इस बात से हनुमान जी की क्षमताओं और शक्तियों का अंदाजा लगाया जा सकता है कि आधुनिक युग में भी जिस सूर्य का तापमान सहन करने की क्षमता किसी में भी नहीं है, वह सूर्य भी हनुमान जी के सामने मात्र एक फल ही था। सूर्य के इसी ताप के कारण अमेरिका, रूस, चीन, जापान की तमाम अंतरिक्ष एजेंसियां आज तक इसके पास भी नहीं पहुंच पाईं और पृथ्वी से सूर्य की दूरी का पता भी अभी हाल के ही कुछ वर्षों में लग पाया है। इसके विपरीत रामायण के रचयिता तुलसीदास जी ने आज से हजारों साल पहले ही इस दूरी का उल्लेख हनुमान चालीसा में किया है, जिसे अब नासा जैसी विश्व स्तरीय अंतरिक्ष एजेंसी भी प्रमाणित कर चुकी है। सूर्य से पृथ्वी की दूरी का वर्णन तुलसीदास जी ने जुग सहस्त्र जोजन पर भानु लिल्यो ताही मधुर फल जानू दोहे में किया है। इस दूरी को इस प्रकार भी समझा जा सकता है कि एक युग बारह हजार साल का होता है, सहस्त्र एक हजार को कहते हैं और एक योजन आठ मील के बराबर होता है। युग, सहस्त्र और योजन का गुणा करने पर उतनी ही दूरी आती जितनी की नासा द्वारा बताई गई दूरी है। यह वैज्ञानिक तथ्य भी हनुमान जी के अस्तित्व को प्रमाणित करता है। जैसा कि सबको ज्ञात है कि हनुमान जी चिरंजीवी हैं, इसका हिंदी में मतलब होता है शाश्वत, जो हमेशा अस्तित्व में रहे। रामचरितमानस में ऐसा वर्णित है कि एक बार हनुमान जी प्रभु श्री राम की सेवा में प्रस्तुत थे। भगवान राम ने उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर कहा, हनुमान, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, जो चाहो वर मांग लो, जो वर देवताओं को भी दुर्लभ होता है वह मैं तुम्हें अवश्य दूंगा। हनुमान भगवान के चरणों पर गिर पड़े और कहा, हे प्रभु, आपका नाम स्मरण करने पर मेरा मन तृप्त नहीं होता है, अतः मेरी मनोकामना यही है कि जब तक आपका नाम इस ब्रह्मांड में रहे तब तक मेरा शरीर भी इस धरा पर विद्यमान रहे। इस पर श्री राम जी ने कहा, ऐसा ही होगा हनुमान, आप जीवन और मृत्यु के चक्र से मुक्त होकर संसार में सुख पूर्वक रहें। इसी प्रकार जनक नंदिनी Mata Sita ने भी हनुमान जी को अमरत्व का वरदान दिया था। अशोक वाटिका में Mata Sita ने हनुमान जी को आशीर्वाद देते हुए कहा था, हे पुत्र, भविष्य में तुम बल और शील के निधान होगे। तुम सदैव अजर, अमर और गुणों का खजाना बने रहोगे। श्री रघुनाथ तुम पर कृपा करें। श्री राम और Mata Sita के इसी आशीर्वाद के कारण आज भी हनुमान जी अजर और अमर हैं। रावण को मारने के बाद श्री राम जी अत्यंत दुखी थे, क्योंकि रावण शिव भक्त होने के साथ ही ब्राह्मण भी था, इसलिए रावण को मारने से राम जी को ब्रह्म हत्या का पाप लग गया था। इसी पाप का पश्चाताप करने के लिए उन्होंने रामेश्वरम में शिवलिंग की स्थापना करने का निश्चय किया था। श्री राम जी ने हनुमान जी को काशी से शिवलिंग लाने को कहा, परंतु मुहूर्त में न लौट पाने पर सीता जी द्वारा बनाया गया रामलिंगम ही स्थापित करना पड़ा। छोटे आकार के इसी शिवलिंग को आज रामनाथ कहते हैं। बाद में हनुमान जी द्वारा लाए गए विश्वलिंगम को यहाँ स्थापित किया गया। हनुमान जी द्वारा देर होने का कारण बताने पर प्रेम से प्रसन्न राम ने कहा कि यहाँ सर्वप्रथम विश्वलिंगम की पूजा होगी। कहते हैं कि राम की याद में हनुमान जी वहीं पर निवास करते हैं और लोगों को Kaliyug में उनके साक्षात दर्शन भी प्राप्त हुए हैं। दुनिया के सबसे प्राचीन सभ्यताओं में से एक है अमेरिका की माया सभ्यता। माया सभ्यता हजारों साल पुरानी है और यह सभ्यता पूजा करती थी मंकी हॉकर गॉड की। नेशनल जियोग्राफी और कई प्रतिष्ठित रिसर्च संस्थानों ने इसकी खोज की है। इसे आप lost city of the monkey god के नाम से गूगल पर सर्च कर सकते हैं। इस रहस्यमयी शहर के बारे में और इसकी अति प्राचीन सभ्यता का पता लगाने वाली टीम ने बताया कि यहाँ उन्हें ऐसे बहुत सारे सबूत मिले जिससे यह साबित होता है कि यहाँ हजारों साल पहले कोई सभ्यता थी जो अब पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है। यहाँ उन्हें एक अति प्राचीन मूर्ति भी मिली है जिसे उस सभ्यता के खत्म होने के बाद एक हजार साल से किसी ने नहीं छुआ था। टीम के अनुसार 80 साल पहले कुछ लोगों ने इस जगह जाकर वहां के आदिवासियों से बात की थी। तब उन्होंने बताया था कि यहाँ कोई मंकी गॉड रहता है। सबसे रोचक बात यह है कि अगर आप इनके भगवान मंकी हॉकर गॉड की तस्वीर देखते हैं तो आपको मालूम चलेगा कि वह हनुमान जी की ही है। इन सभी बातों से यह बात सिद्ध होती है कि हनुमान जी अजर और अमर हैं और अपने भक्तों के कल्याण के लिए वह सदैव इस धरती पर विराजमान हैं। Kaliyug में अगर आप सुखी रहना चाहते हैं तो हनुमान जी की पूजा अवश्य करें। हनुमान जी के जीवन पर आधारित हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं। कृपया इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को Kaliyug में साक्षात धरती पर विराजमान रहकर भक्तों का कल्याण करने वाले हनुमान जी के बारे में पता चले। ऐसी ही अन्य धार्मिक कथाओं के बारे में जानने के लिए कृपया हमारा चैनल Bhakti Sarovar सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एक नए वीडियो के साथ हम आपसे जल्द ही दोबारा मिलेंगे। धन्यवाद।